तो पहला सवाल मेरे भेजे में ये उठता है कि Brachial plexus क्या है और क्यों है। अब हाथ का हो कोई भी मूवमेंट, चाहे तुम्हें करना हो भांगड़ा या फिर भेजना हो अपनी क्रश को हाई, इस सब के लिए तुम्हें चाहिएगी एक regulated muscular activity and इन सभी मसल्स की नर्व सप्लाई आती है Brachial plexus. अब सवाल ये है कि Brachial plexus वाला भूतियापा आता कहाँ से है? तो हो कोई भी पेरिफेरल नर्व, चाहे हो Brachial plexus चाहे हो lumbar plexus, peripheral nerves always आएंगी स्पाइनल कॉर्ड से। बट स्पाइनल कॉर्ड में कहाँ से? तो इसका जवाब मैं दूंगा सर्वाइकल एनलार्जमेंट। क्या Brachial plexus के ओरिजिन के लिए हम याद रखेंगे 5। क्या 5? हम याद रखेंगे इसमें होती हैं 5 नर्व्स जो आती हैं 5 से। कौन सी 5 से? C5 से। अच्छा, इसका मतलब Brachial plexus आता है C5 से लेके और अगली 5 नर्व्स मीन T1 तक, C5, 6, 7, 8 और T1। तो स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली नर्व्स को समझने के लिए एक बार देख लेते हैं ये क्रॉस सेक्शन। तो ये है हमारा एंटीरियर पोर्शन एंड ये है हमारा posterior portion of spinal cord. इसको काटा गया है ट्रांसवर्सली। हमें दिख रहा होगा यहाँ पे निकल रही है एक एंटीरियर नर्व एंड हमें ऑल्सो दिखाई देगी एक पोस्टीरियर नर्व जो जा रही है पीछे से। ये बात हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब हम थोड़ा सा आगे जाके देखते हैं तो हमें ये देखने को मिलता है कि जो पोस्टीरियर नर्व जा रही है वो जा रही है रिसेप्टर की तरफ। यहाँ पे नाम दिया है फैसिनियन कॉर्पसल। अच्छा हाँ, तो फिर एंटीरियर नर्व कहाँ जा रही है? एंटीरियर नर्व पिंक कलर में ये जाती हुई दिखाई दे रही है स्केलेटल मसल पे। अच्छा, स्केलेटल मसल पे जा रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो anterior root of spinal nerves होती है वो होती है मोटर। हाँ, तो फिर पोस्टीरियर नर्व वो होती है सेंसरी। तो फिर Brachial plexus कहाँ से अराइज होगा? तो हमने बोला वो तो अराइज होगा 5 से। कौन सी 5 से? C5 से। नहीं, सवाल ये है कि वो होगा एंटीरियर रूट से पोस्टीरियर रूट से। तो हमने अभी देखा कि Brachial plexus तो सप्लाई कर रहा था मसल्स को। अच्छा, बात अब जाके क्लियर होती है कि Brachial plexus अराइज होता है anterior root of spinal cord के सेगमेंट C5 से लेके T1 तक। हाँ, बात तो क्लियर हो गई। नहीं, अभी भी नहीं हुई। एक टर्म यूज किया गया था अभी थोड़ी देर पहले, सर्वाइकल एनलार्जमेंट, वो क्या है? तो ये हम देख रहे हैं एक schematic diagram of spinal cord जो कि लिया गया है बुक विश्राम सिंह से। क्यों देख रहे हैं? क्योंकि हमने अभी डिस्कस किया था एक term cervical enlargement. Spinal cord में होते हैं दो एनलार्जमेंट जो हम यहीं पे देख लेते हैं। एक होता है सर्वाइकल रीजन में एंड एक होता है लंबार रीजन में। अच्छा, दिख तो गया। सर्वाइकल रीजन में कहाँ होता है? सर्वाइकल रीजन में जो एनलार्जमेंट होता है वो होता है C4 से T2 level पे, ये हमें लिख लेना चाहिए। एंड लंबार एनलार्जमेंट होता है L2 से S3 segment में। तो Brachial plexus आ रहा था सर्वाइकल एनलार्जमेंट से, हाँ बिल्कुल वो आ रहा था C5 से T1 तक।
तो हमने देखा Brachial plexus अराइज हुआ cervical enlargement of spinal cord, root value C5 से T1 तक। क्या हमेशा ऐसा होता है? अरे नहीं नहीं, Anatomy है, बिना काटे कैसे जाने देगी। तो एक्चुअली इसमें भी होती है कुछ वेरिएशंस।
कितना चूतिया काटेगा मेरा, कितना भाई, चूतिया काटने की एक हद तो होती है।
हो सकता है कभी कभी Brachial plexus को एकम्पेनी करने के लिए आ जाए नर्व ऊपर वाली सेगमेंट से। ऊपर वाली सेगमेंट मींस C4, हाँ C4 segment से आ जाए नर्व एंड एकम्पेनी कर ले Brachial plexus को। इस केस में हम इसे कहते हैं pre fixed brachial plexus. Pre मतलब पहले, इसका मतलब पहले की नर्व ने इसको कर लिया है ज्वाइन। हाँ पहले की कर रही है तो बाद की भी कर सकती है, हाँ बाद की भी कर सकती है। हो सकता है कि इसको ज्वाइन कर ले T2 spinal nerve. इस केस में इस टाइप के Brachial plexus को हम कहते हैं post fixed brachial plexus. Spinal cord से निकलने के बाद Brachial plexus दिखाई देता है नेक में, दिखाई देता है, दिखाई तो नहीं देगा लेकिन आ जाता है नेक रीजन में। नेक रीजन में आके ये क्या करता है, ये बना लेता है ट्रंक्स, एंड ट्रंक्स डिवाइड हो जाती हैं डिविजन्स में, एंड वो डिविजन्स बना लेते हैं कॉर्ड्स, जो कि अपीयर होती हैं एक्सिलरी आर्टरी के रिलेशन में बिहाइंड the clavicle. अच्छा, इसका मतलब जो कॉर्ड्स होंगी वो होंगी एक्सिलरी आर्टरी के रिलेशन में। हाँ वो एक्सिलरी आर्टरी के रिलेशन में होती है। एक्सिलरी आर्टरी तो ये आर्टरी एक्सिलरी, हाँ ये एक्सिलरी आर्टरी है, continuation of subclavian artery behind the clavicle. जी हाँ बिहाइंड the clavicle. इसके बाद क्या होगा, इसके बाद कॉर्ड्स देंगी ब्रांचेस एंड then वो ब्रांचेस अपीयर होंगी एक्सिला में। तो Brachial plexus को अब हम देख लेते हैं एक स्कीमेटिक डायग्राम में जो कि लिया गया है नेटर्स एटलस से। हमने देखा इसका ओरिजिन हो रहा था स्पाइनल कॉर्ड में, हाँ स्पाइनल कॉर्ड में कहाँ से, सर्वाइकल एनलार्जमेंट 5 C5 से लेके अगले 5, हाँ T1 तक हमें दिख रहा है। प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स क्या होता है वो तो हमने देख लिया। अच्छा स्पाइनल कॉर्ड में कौन सी रूट आती है, हमने देखा मोटर है तो है anterior root of spinal nerve, हाँ ये तो हमें पता है। आगे क्या होगा, अब इसके बाद की कहानी हो जाती है और भी ज़्यादा दिलचस्प, क्योंकि अब बनेंगे कपल्स।
मैं कब हो गया ये, कब हुआ कब? ये कौन सी मीटिंग है जहाँ मुझे नहीं बुलाते?
तो होता क्या है कि जो ऊपर वाली दो नर्व्स हैं मीन C5 और C6, ये आपस में मिलके बना लेती हैं एक कपल। इसी तरह नीचे वाली भी, हाँ नीचे वाली भी मिलके एक बना लेती हैं कपल, जिसको हम नाम देते हैं ट्रंक्स। मींस रूट्स ने मिलके बनाई ट्रंक्स, हाँ रूट से ही तो निकलता है ट्रंक। लेकिन इसका क्या हुआ, तो C7 nerve रहेगी मेरी और आपकी तरह सिंगल।
Oh, don't cry, are you? <laughs>
सो C5 और C6 ने जब बनाया कपल तो उस ट्रंक को हमने नाम दे दिया सुपीरियर ट्रंक। इसी तरह जब नीचे वाले मिले तो उससे बनने वाली ट्रंक को हमने नाम दे दिया इंफीरियर ट्रंक, बीच में आ गई मिडल ट्रंक। अब इसके बाद की कहानी तो है और भी मजेदार, क्यों? क्योंकि अब ये कपल्स हो जाएंगे डिवाइड, तो तीनों ट्रंक्स डिवाइड हो जाएंगी दो दो डिविजन्स में। एक वो देंगी एंटीरियर डिवीजन जो ग्रीन कलर में यहाँ पे दिखाई जा रहे हैं, एंड एक वो देंगी पोस्टीरियर डिवीजन। तो ये हो गया सुपीरियर ट्रंक का पोस्टीरियर डिवीजन, मिडल ट्रंक का posterior division and inferior trunk का पोस्टीरियर डिवीजन। ये डिवीजन्स क्या करेंगे? ये डिवीजन्स ही तो हैं जो बनाएंगे cords passing behind the clavicle. अब होता क्या है कि जो पहले दो एंटीरियर डिवीजन्स हैं, पहले दो कौन से? मीन सुपीरियर ट्रंक का, हाँ सुपीरियर ट्रंक का एंटीरियर डिवीजन दिखाई दे रहा है हमें, मिडिल ट्रंक का, हाँ मिडिल ट्रंक का एंटीरियर डिवीजन भी दिखाई दे रहा है। ये कर जाएंगे यूनाइट कर गए और इन्होंने बना ली एक कॉर्ड, और इस कॉर्ड को हमने नाम दिया lateral cord of brachial plexus. अच्छा, तो फिर पोस्टीरियर डिवीजन्स का क्या हुआ? ये तो थे एंटीरियर डिवीजन। पोस्टीरियर डिवीजन चाहे हो वो सुपीरियर ट्रंक का, चाहे हो वो मिडिल ट्रंक का, या फिर हो वो इंफीरियर ट्रंक का, वो मिलके बना लेते हैं एक कॉर्ड जो कि जाती है पोस्टीरियरली। अच्छा, पोस्टीरियर डिवीजन गए पोस्टीरियरली, हाँ पोस्टीरियरली गए और उन्होंने बना ली पोस्टीरियर कॉर्ड, हाँ पोस्टीरियर कॉर्ड। बट ये किसके पोस्टीरियर है? हमने देखा था कि कॉर्ड्स के जो रिलेशन होते हैं वो तो होते हैं एक्सिलरी आर्टरी के। अच्छा, इसका मतलब यहाँ पे जो चीज़ नहीं दिखा रखी वो ये है कि यहाँ पे होगी एक एक्सिलरी आर्टरी जो आ रही होगी सबक्लेवियन आर्टरी, हाँ तो इस प्रकार से एक्सिलरी आर्टरी जा रही है, पोस्टीरियर कॉर्ड जा रही है, उसके पोस्टीरियरली Lateral cord मूव करेगी उसके लेटरली। एंड एक और जो चीज़ हमें दिखाई दे रही है, क्या दिखाई दे रही कि इंफीरियर ट्रंक का एंटीरियर डिवीजन बच गया। तो इंफीरियर ट्रंक का जो एंटीरियर डिवीजन होता है वो बनाता है एक सेपरेट कॉर्ड जो पास होती है एक्सिलरी आर्टरी के मीडियली, एंड इसको हम कहते हैं मीडियल कॉर्ड। तो यही मीडियल कॉर्ड आगे जाके कंटिन्यू होती है अल्नार नर्व में। Ulnar nerve means ulna bone की तरफ, हाँ अल्ना बोन मीडियली होती है। तो बाकी की दो कॉर्ड्स भी देख लेते हैं। Lateral cord, हाँ Lateral cord जो कि बन रही थी एंटीरियर डिवीजन से, हाँ एंटीरियर डिवीजन, लेकिन किसके एंटीरियर डिवीजन? सुपीरियर और मिडिल ट्रंक के एंटीरियर डिवीजन। ये कंटिन्यू होती है मस्क्यूलोक्यूटेनियस नर्व। मस्क्यूलोक्यूटेनियस मीन्स ये मसल्स को भी सप्लाई करेगी एंड क्यूटेनियस नर्व सप्लाई भी देगी, हाँ देगी। मसल्स कौन सी मसल्स? तो मस्क्यूलोक्यूटेनियस नर्व सप्लाई करती है anterior compartment of arm, means जो मसल्स है हमारी बाइसेप्स, हाँ डोले, वही डोले। What about posterior cord? Posterior cord को हमने देखा था ये बन रहा था पोस्टीरियर डिवीजन से, किसके पोस्टीरियर डिवीजन?
तीनों ही ट्रंक के पोस्टीरियर डिवीजन, ये कंटिन्यू होगा रेडियल नर्व में। अच्छा, रेडियल नर्व ये जो दिखाई दे रही है, हाँ, ये क्या करती है, ये होती है एक major nerve of posterior compartment. In continuations के अलावा भी और होती हैं अभी बहुत सारी छोटी छोटी बकचोदियाँ, मींस ब्रांचेस। 3 होंगी यहाँ पे Lateral cord की ब्रांचेस, 5 होंगी पोस्टीरियर कॉर्ड की एंड 5 होंगी मीडियल कॉर्ड्स की, मींस टोटल 13 ब्रांचेस हमें देखने को मिलेंगी। जल्दी से देख लेते हैं। शुरुआत करते हैं लहसुन से, मेरा मतलब Lateral cord से, जिसका अभी हमने एक कंटिन्यूएशन देखा जो था मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व। हाँ, बाकी के दो कौन से हैं? तो बाकी के दो होंगे लेटरल ब्रांचेस, Lateral cord की लेटरल ब्रांचेस। कौन सी लेटरल ब्रांचेस? एक तो होगी लेटरल पेक्टोरल नर्व। अच्छा हाँ, लेटरल पेक्टोरल नर्व दिख रही है, ये क्या करेगी? ये करेगी पेक्टोरलिस मेजर मसल को सप्लाई। एंड जो अदर ब्रांच है वो हमें निकलती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पे। एंड इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये भसड़ मचा रही है दूसरी नर्व के साथ जो कि निकल रही है मीडियल कॉर्ड से। हाँ, दिख तो रही है, लेकिन ये है क्या? ये दोनों नर्व्स मिलके बना रही हैं एक मेजर नर्व जिसको हम नाम देते हैं मीडियन नर्व। ये क्या बकचोदी है? तो मीडियन नर्व वो चीज़ है जो कि सप्लाई करेगी anterior compartment of forearm की मसल्स को, मैं कहूँगा मोस्टली मसल्स को। एंड अभी हमें ये पता चला कि मीडियन नर्व बनती है दो रूट से। हाँ, एक रूट तो आ रही थी Lateral cord से, lateral root of median nerve, एक रूट आ रही थी मीडियल कॉर्ड से, medial root of median nerve. ठीक है, ये तीन ब्रांचेस हो गई Lateral cord की। कौन कौन सी तीन branches? Musculocutaneous nerve, lateral pectoral nerve and median root of median nerve. आ जाते पीछे, पीछे मतलब पोस्टीरियर कॉर्ड पे। अच्छा, पोस्टीरियर कॉर्ड की पांच ब्रांचेस हम सिंपली याद करेंगे एक नेमोनिक से, स्टार्स। अब ये स्टार्स क्या है? स्टार्स में जो ऊपर वाला एस है और जो नीचे वाला एस है उसका मतलब है subscapular nerve. Subscapular nerve, दो दो सब स्कैपुलर नर्व, हाँ दो सब स्कैपुलर नर्व होती है, एक होती है अपर सब स्कैपुलर नर्व एंड एक होती है लोअर सब स्कैपुलर नर्व। अब सवाल यह है कि ये सप्लाई किसको करेंगी? तो सिंपल सी बात है, ये सप्लाई करेंगे सब स्कैपुलरिस मसल को। अच्छा ठीक है, फिर स्टार्स में टी का मतलब क्या है? तो टी का मतलब है थोरेकोडोर्सल नर्व। थोरेकोडोर्सल नर्व वो नर्व है जो सप्लाई करेगी लेटिसिमस डोर्सी मसल को। थोरेकोडोर्सल, अच्छा थोरेक्स में डोर्सली एंड थोरेक्स में डोर्सली एक मेजर मसल होती है लेटिसिमस डोर्सी। अच्छा स्टार्स, तो आप स्टार्स में मुझे ए का मतलब भी बता दीजिए, तो ए से होता है एक्सिलरी नर्व। अब मैं अपना भेजा ज़्यादा चलाई बिना सिर्फ याद रखूंगा आधी तमन्ना। अब आधी तमन्ना क्या है? आधी तमन्ना मीन्स एक्सिलरी नर्व जिन मसल्स को सप्लाई करती है, एक तो है major muscle of the shoulder, कौन सी? डेल्टॉइड। अच्छा आधी एक्सिलरी मसल डेल्टॉइड को सप्लाई करेगी, तो तमन्ना क्या है? Teres minor. अच्छा एक्सिलरी मसल सप्लाई कर रही है डेल्टॉइड मसल को एंड टीरीज माइनर को। एंड ये तो हमें पता ही है कि पोस्टीरियर कॉर्ड कंटिन्यू होती है रेडियल नर्व में।
जो कि नर्व है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट की। तो ये हो गई 5 ब्रांचेस पोस्टीरियर कॉर्ड की। कौन सी 5 ब्रांचेस? स्टार्स, हाँ, upper and lower subscapular nerve, हाँ, और थोरेकोडोर्सल नर्व और axillary nerve and radial nerve, हो गया। अब आ जाते हैं मीडियल कॉर्ड पे। मीडियल कॉर्ड के लिए मैं सिंपली याद रखूंगा 4MU। अब ये 4MU क्या बकचोदी है? तो मैंने बताया मीडियल कॉर्ड की होती है 5 ब्रांचेस। हाँ, अब थोड़ा थोड़ा समझ आया कि 4 ब्रांचेस होंगी, M and एक जो हमें पता है कंटिन्यूएशन होता है अल्नार नर्व, तो वो भी हम देख लेते हैं। 4M, कौन से 4M? एक तो हमें पता ही है जो होती है medial root of median nerve, हाँ, एक होती है इसमें मीडियल पेक्टोरल नर्व। अच्छा, मीडियल पेक्टोरल नर्व, एक लेटरल पेक्टोरल नर्व भी कुछ होती थी, हाँ, लेटरल पेक्टोरल नर्व क्या करती थी? सप्लाई करती थी पेक्टोरलिस मेजर मसल को। तो मीडियल पेक्टोरल नर्व क्या करेगी? मीडियल है तो एम से मीडियल, एम से माइनर, मींस ये सप्लाई करेगी पेक्टोरलिस माइनर मसल को। अब जो बाकी के 2 एम बच चुके हैं वहाँ पे, वो है MC, मेरा मतलब मीडियल क्यूटेनियस नर्व्स। कौन सी क्यूटेनियस नर्व्स? ये है medial cutaneous nerves of arm and medial cutaneous nerves of forearm. Means ये सप्लाई करेंगी स्किन को, हाँ सप्लाई करेंगी skin of arm and forearm को। Brachial means arm and anti brachial means forearm. ये हो चुकी है 13 बकचोदियाँ, I mean branches of cords. 3 हो गई Lateral cord की ब्रांचेस, कौन कौन सी? मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व एंड 2 लेटरल। कौन सी lateral? Lateral pectoral nerve and lateral branch of median nerve. हाँ, फिर हमने देखी थी पोस्टीरियर कॉर्ड, क्या देखा था? पोस्टीरियर कॉर्ड में देखा था स्टार्स। कौन से स्टार्स? 2 subscapular nerve, upper and lower subscapular nerve. T से थोरेकोडोर्सल नर्व, ये क्या कर रही थी? ये कर रही थी सप्लाई लेटिसिमस डॉर्सी को। ए से था हमारा एक्सिलरी नर्व, एक्सिलरी नर्व किसको सप्लाई कर रही थी? ये कर रही थी डेल्टॉइड एंड टीरीज माइनर को। एंड जो बच गई थी पोस्टीरियर कॉर्ड की कंटिन्यूएशन, ये तो हमें पता ही है, ये होती है रेडियल नर्व। हाँ, रेडियल नर्व, रेडियल नर्व क्या करती है? पोस्टीरियर कंपार्टमेंट की नर्व होती है, पोस्टीरियर कंपार्टमेंट को करती है supply. And medial nerve, medial cord, sorry medial cord में हमने क्या देखा था? मीडियल कॉर्ड में हमने देखा था 4MU, U तो हमें पता ही है, मीडियल कॉर्ड का होता है कंटिन्यूएशन, वो होता है अल्नार नर्व, हाँ अल्नार नर्व होता है। एंड बाकी के 4M, उसमें से एक M होता है मीडियल पेक्टोरल नर्व। हम medial pectoral nerve, lateral pectoral nerve करती थी सप्लाई, किसको सप्लाई करती थी? वो करती थी पेक्टोरलिस मेजर को। एंड मीडियल पेक्टोरल, एम से मीडियल, एम से माइनर, तो ये सप्लाई करती थी पेक्टोरलिस माइनर को। हाँ, ये तो हमें पता है। इसके अलावा होती थी medial branch of median nerve and 2 MC means cutaneous branches. कौन सी? Medial cutaneous nerve of arm and medial cutaneous nerve of forearm. अब यदि सिर्फ इतने में तुम्हारे दिमाग के घोड़ों को हो चुका है बवासीर, तो उसे करो शांत, क्योंकि अभी भी कुछ नर्व्स बच गई हैं।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
तो C5 root जब निकलती है तो वो बनाती है कपल C6 के साथ। हाँ, ये तो हमें पता है सुपीरियर ट्रंक बनता है। लेकिन हमें अब क्या जानना है, वो जानना है कि C5 की रूट ऑल्सो देती है एक नर्व, रूट ही नर्व दे देती है। हाँ, रूट ही एक नर्व दे देती है एंड इसका नाम होता है डोर्सल स्कैपुलर नर्व। नाम से हम क्या पता लगा सकते हैं कि ये होगी स्कैपुला के पीछे। अच्छा, स्कैपुला के पीछे सप्लाई करेगी, किसको सप्लाई करेगी? तो ये सप्लाई करती है लेवेटर स्कैपुली मसल को। हाँ, वो स्कैपुला के पीछे होती है, पर करती क्या है? वो करती है एलिवेट स्कैपुला। अच्छा, एलिवेट करेगी स्कैपुला को, मीन्स करेगी श्रगिंग ऑफ शोल्डर। हाँ, श्रगिंग ऑफ शोल्डर, जैसे कि ये बच्चा कर रहा है।
एक और नर्व होती है वो भी आती है रूट से, एंड वो कौन सी नर्व होती है, तो वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रही होगी कि C5 की रूट से निकल रही है एक नर्व, हाँ यहाँ पे निकल रही है, पीछे से जा रही है, C6 की रूट से भी आ रही है उसमें कंट्रीब्यूशन, एंड C7 की रूट से भी आ रहा है उसमें कंट्रीब्यूशन। अच्छा, तो ये नर्व है वो जो आ रही है C5, C6 and C7 से। हाँ, लेकिन इसका नाम क्या है? इसका नाम है लॉन्ग थोरेसिक नर्व। अच्छा, लॉन्ग थोरेसिक नर्व नाम से क्या पता लग रहा है? नाम से ये पता लग रहा है कि ये सप्लाई करेगी थोरेक्स में। थोरेक्स में किस मसल को? तो ये सप्लाई करती है सेरेटस एंटीरियर मसल को, जो कि एक मेजर मसल होती है ओवरहेड एबडक्शन में। ओवरहेड एबडक्शन ये क्या होता है? तो हमने शुरू में डिस्कस किया था कि आपको यदि करना हो भांगड़ा, तो भांगड़ा में जो मूवमेंट होता है वो होता है ओवरहेड एबडक्शन, मीन सिर के ऊपर शोल्डर को उठाना। हाँ, तो शोल्डर को उठाने के लिए हमें चाहिए होती है सेरेटस एंटीरियर। एंड फाइनली हम देख लेते हैं एक बकचोदी जिसका नाम होता है Erb's point. अब ये Erb's point क्या होता है? तो इसके लिए हम देखते हैं कि जब C5 और C6 की रूट बना रही थी, सुपीरियर ट्रंक एंड डिवाइड हो रही थी एंटीरियर पोस्टीरियर डिवीजन में, तो उसके साथ वो दे रही थी दो छोटी छोटी बकचोद ब्रांचेस भी कहाँ हैं, उसको हम देख लेते हैं थोड़ा और जूम करके। यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है, एक है सुप्रा स्कैपुलर नर्व एंड दूसरी जो इससे भी ज़्यादा छोटी है उसका नाम होता है नर्व टू सबक्लेवियस। अब सुप्रा स्कैपुलर नर्व किसे सप्लाई करेगी? तो इसके लिए हम याद रखते हैं कि सुपीरियर ट्रंक एस से निकली सुप्रा स्कैपुलर नर्व एस एंड ये सप्लाई करेगी एस को। कौन सी एस को? एस से निकली एस एंड ये सप्लाई करेगी एस को। हाँ, कौन सी एस को? तो ये सप्लाई करेगी स्पाइनेटस मसल को। स्पाइनेटस मसल तो दो होती हैं, हाँ ये होती हैं दो, सुप्रा स्पाइनेटस एंड इंफ्रा स्पाइनेटस। तो सुप्रा स्कैपुलर नर्व करेगी सुप्रा स्पाइनेटस एंड इंफ्रा स्पाइनेटस को सप्लाई, एंड इसका नाम दिया था नर्व टू सबक्लेवियस। तो ये ऑब्वियसली सप्लाई करेगी मसल को जिसका नाम है सबक्लेवियस। सबक्लेवियस मीन्स क्लेविकल के नीचे। तो इसी फॉर्मेशन को जिसमें आती है 6 नर्व्स, कौन सी नर्व्स? C5 C6 की branches, superior trunk, anterior and posterior division and दो बकचोद ब्रांचेस जिनका नाम हमने दिया suprascapular and nerve to subclavius. इसी 6 नर्व्स के कॉम्बिनेशन को हम कहते हैं Erb's point. क्या हो यदि हो जाए इसमें इंजुरी तो उस कंडीशन को हम कहेंगे एब्स पाल्सी, जिसमें होगी पुलिसमैन स्टेप एंड डिफॉर्मिटी। इसे हम डिस्कस करेंगे इंफीरियर ट्रंक इंजरीज के साथ एंड थोड़ा और डिस्कशन होगा डर्मेटोम्स ऑफ Upper limb के बारे में and intermuscular spaces of hand just अगले वीडियो में। तो बकचोदी जारी रहेगी and don't forget to subscribe the channel.
कर दो यार, तुम्हारे पैसे थोड़ी ना कट रहे हैं, कर दो। सोच ले तू, रोक ले तू, गाने में भी भोंक ले।